गुड मॉर्णिंग टी यू अपने यूटूब चैनल के माध्यम से ट्वाथ के बच्चों के लिए सेकेंड लेके प्रस्तुत हूं राकेश चेकवर्टी यूटूब चैनल इंग्लिस स्टुडिल्स के माध्यम से आज का हमदों का चाप्टर है भारत इस माई हो इसे भारत के तिसरे राष्ट्रपती डॉक्टर जाकेर खुशेन ने राष्ट्रपती पद्ध की सपथ लेने के बाद एक भाशन के रूप में दिया था वस्तुता एक भाशन ही है एक जी ही है जिसमें डॉक्टर जाकेर खुशेन देश की संप्रभुता अखंड़ता सांस्कृतिक एक था एवन देश के संविधान के प्रति अपनी निस्था समद्धित करते हैं तो शुरू करते हैं इसके सारांस के समरी से बाद इसमाय होम इस एं इंस्पिरिंग स्पीच दिलिवर्ड बाइ दॉक्टर जाकेर खुशेन आफ्टर टेकी दो ओथ एस दो प्रेसिदेंट आफ इंडिया इन नाइंटीन सिक्स्टी सेवन बाद इसमाय होम एक पिर्णा दायक भाशन है जिसे डॉक्टर जाकेर हुशेन के गवारा उननी सो संसथ में भाद के राष्टपती के रूप में सपत ग्रहन के पस्चात दिया गया अगरी तो दुक्तर तुटर राधा कृष्णन बेंगाट इन फिलोसफ फिलोफस आप्र लाने तो प्रेसिदेंजेंड ऑंतल इचितर को लिट अरृट स्चाने डीट इन वर्किशन के प्रेश्ट आपने स्वेह घर्टी इच्रण टेंगाश्चें के प्रति रडि इस अर्पित करते हुए कहते हैं कि दॉक्टर राधाक्रिश्ण एक सिक्षावित होने के कारण तार्शनिक होने के कारण राष्टपती कार्याले में एक मानसिक यंत्र विद्वता की प्रठास्था और अनुभो का खजाना लेकिया है जो शायद ही कहीं और अपलबत है दॉक्टर हुशेन तुक दो ओथ ओफ लॉयल्टी तो दे कर्स्टिटूशन अफ इंडिया दॉक्टर हुशेन भारत के संविधान के प्रठी निश्थावान होने की सपथ लेते हैं के प्लेज़ इस लॉयल्टी तो इस कंट्री में इरिस्पेक्टिव अफ दियर कास्ट रिलिजियंस एंड लेंगविज़ज़ डॉक्टर हुशेन अपने देश्वासियों के प्रठी बिना किसी जाती धर्म भाषा के भेदभाव के सब के प्रठी अपनी निश्था अवर्पित करते हैं वह भारत को प्राचीन लोगों का एक नया देश कहते हैं एक कंसिडर्स दैट पास्ट इस अलाइव और डाइनेमिक वह मानते हैं कि अतीत जिन्दा होता है उसमें गती होती है वह डाइनेमिक होता है यह हमारे वर्तमान की गुर्वत्ता और हमारे वहेशी की आशाओं को निर्धारित करने में सामिल होता है he thinks that the business of education is to minister the constant process of cultural renewal उनका मानना है कि सिक्षा का कारियर सांस्क्रितिक नवीनी करन की सतत चलने वाली प्रक्रिया को नियंत्रित करना है he maintains that education is the prime instrument of national purpose and the quality of the education determines the quality of the nation वो इस बात को भी रखते हैं कि राश्ट्रिय उद्देश्यों के लिए सिक्षा प्रमुक शाधन है और किसी राश्ट्र की गुरुवत्ता उसके सिक्षा की गुरुवत्ता से निर्धायत होती है Dr. Hoshan considers India as his home and all the citizens as his family members Dr. Hoshan भारत को अपना घर और इसके सभी नागरिकों को अपने परिवार का सदत से मानते है As the head of the family, he wants to make this house strong and beautiful घर के मुख्या होने के नाते, वो इस घर को मजबूत और खुपसूद बनान चाहते है He asks all the family members to cooperate him in this great work और वो सभी परिवार के सदर्शों से यह अगरह करते हैं कि इस महान कारे में इस बड़े कारे में वो सभी उनका सहयोग करे The family is big and the task is very demanding परिवार बहुत बड़ा है परिवार बहुत बड़ा है और सामने जो काम है वो बहुत ही demanding है No one can rest or sit back यहां किसी के भी अराम करने के या बैठ जाने के जगह नहीं है Dr. Hussain feels that this work has two aspects Dr. Hussain ऐसा महसूस करते हैं कि यह जो काम है इसके दो पहलम है Work on oneself and work for the society around एक तो है खुद के लिए काम करना Everyone has to work for himself खुद के लिए काम करो और दूसरा अपने समाज के लिए भी काम करना They are mutually fruitful aspects of work यह पारस्परिक फल्दाई कारे के पहल है Individual work means moral development as a free person and under self-imposed discipline व्यक्तिकत कार्य का मतलब क्या हुआ कि हम अपने नैतिक उत्थान के लिए अपने नैतिक विकास के लिए कारे करे और वो भी आत्म अनुशासित होकर Its end product is a free moral personality और इसका जो फल होगा वो क्या होगा? वो एक स्वतंत्र व्यक्तित्तो नैतिक व्यक्तित्तो का विकास होगा Individual progress cannot sustain itself without social development व्यक्तिकत विकास व्यक्तिकत तरक्की अपने आपको बचाय नहीं रख सकती जब तक कि सामाजिक विकास सामाजिक प्रगति नहीं हो डॉक्तर जाकर हुशयन यकीन रखते हैं कि उनके देश्वा से इस महानकार्य के लिए लगने वाली उर्जा उत्पन्न कर सकते हैं ही इस रेड़ी तो कंट्रिग्यूटी शेयर इन दिस ग्रेट वर्क और इस महानकार्य में वह अपने हाग का काम करने के लिए बिलकुल तयार है तो यह उस स्पीच का जो डॉक्टर जाकर रुशयन ने दिया था उसका एक सारांस था इससे संबंदित नोट्स, वर्ड नोट्स, इसकी समरी, एक्जाम के लिए उप्योगी, अब्जेक्टिब सवाल, यह सारी चिज़ें आपको अगली वीडियो में मिलते रहेंगे आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें थैंक्यू